इस video में आपको मैं बताऊंगा फ्रेंड्स कि कैसे आप mx player में किसी भी video को हाइड कर सकते हैं, छुपा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और techmyindia YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो कई सारे ऐसे फोल्डर्स और फाइल्स होते हैं वीडियोस के जो हम छुपाना चाहते हैं, जिनको हम छुपा के रखना चाहते हैं, तो वो आप कैसे करेगा mx player में। सबसे पहले आपको mx player open कर लेना है। Mx player open कर देने के बाद यहाँ पे एक बात आपको याद रखना है कि मैं जो बताने जा रहा हूँ उसे आप पूरा का पूरा फोल्डर हाइड कर पाइएगा, कोई एक स्पेसिफिक video नहीं। फॉर एग्जांपल एक video है जो कि एक फोल्डर में है और उस फोल्डर में दो और video हैं, तो आपके वो तीनों वीडियोज़ हाइड हो जाएंगे, यानी कि पूरा का पूरा फोल्डर हाइड हो जाएगा। और तो जो आप video छुपाना चाहते हैं वो भी हाइड हो जाएगी और साथ में साथ उसके साथ उस फोल्डर में दो और video होंगी वो भी सारी हाइड हो जाएंगी। तो वो कैसे करिएगा, फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक फोल्डर है रिकॉर्ड मास्टर, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, इसको मुझको हाइड करना है। तो इसमें मैं लॉन्ग प्रेस करूँगा। लॉन्ग प्रेस कर देने के बाद यहाँ पे ऐसा इंटरफेस आता है। उसके बाद ऊपर में राइट साइड में देखिए तीन डॉट्स यहाँ पे दिखते हो, यहाँ पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है हाइड सिंपली और उसके बाद क्लिक कर देना है ओके। तो ये हमारा फोल्डर है जो अब हाइड हो चुका है। मैं रिफ्रेश करके आपको दिखाता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है रिकॉर्ड मास्टर फोल्डर हट चुका है। अब बात आती है कि हमको फोल्डर वापस कैसे लाना है, हमको दोबारा उस फाइल को देखना होगा, video को देखना होगा, तो हम कैसे देखेंगे। सिंपली आपको फिर से तीन डॉट्स में यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद आपको जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जाना है लिस्ट में। लिस्ट में जाने के बाद सबको सबसे नीचे में आपको आना है और नीचे में एक ऑप्शन आपको दिखेगा फोल्डर्स का, यहाँ पे देख सकते हैं। तो फोल्डर्स में क्लिक करिए। क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पे आपका फोल्डर दिख जाएगा, जैसे कि आप देख पा रहे हैं रिकॉर्ड मास्टर। तो इसको टिक कर देना है और जितने सारे फोल्डर्स यहाँ पे छुपे होंगे वो यहाँ पे दिख जाएंगे, तो इसको टिक कर देना है। उसके बाद नीचे में एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा शो, तो शो में क्लिक कर दीजिए। उसके बाद हम पीछे आते हैं। अब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे तो यहाँ पे देखिए जो मैंने फोल्डर छुपाए थे रिकॉर्ड मास्टर, वो यहाँ पे अब वापस आ चुका है। तो ये था सिंपल सा ट्रिक कि कैसे आप mx player में video को छुपा सकते हैं और वापस ला सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे, सीख गए होंगे और video आपके काम की रहेगी। अगर ये video आपका काम की है तो इसे लाइक करिए, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में ऐसी video लाते रहता हूँ। तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिलहाल के लिए फ्रेंड्स, मिलता हूँ अगली video में, तब तक के लिए बाय।